ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। आज हम सिद्ध माला Nepali Rudraksha ek mukhi से लेकर चौदह मुखी के बारे में बताने वाला हूँ। यह Nepali Rudraksha twenty two M M से लेकर थर्टी एट एम एम का बीट्स है, जिसका वजन तीन ग्राम से लेकर लगभग आठ ग्राम तक है। इसमें गर्भगौरी भी है, ये गर्भगौरी है, ये गणेश दाना है, सुपर बेस्ट क्वालिटी। इसमें सभी दाने सुपर बेस्ट क्वालिटी सेलेक्ट करके लगाया गया है। यह निरंकार गणेश है, जो बहुत कम पाया नहीं पाया जाता है, समझे तो। यह निरंकार है, जिसका मुख बंद है, गणेश है। यह ek mukhi है, नेपाली ek mukhi, जिसमें एक लाइन है, बाकी बाद मुख बंद है। एक लाइन ek mukhi है नेपाली, मैंने ek mukhi नेपाली लगाया है। ये दो मुखी है, बिग साइज। ये चार है, पाँच मुखी है, ये छः मुखी है, ये सात मुखी है। सभी दाना ट्वेंटी फाइव एम एम से लेकर थर्टी एट एम एम का बीट्स लगा हुआ है, जिसका वजन तीन ग्राम से लेके आठ ग्राम तक है, जिसका सभी लाइन क्लियर है। ये आठ मुखी है, ये नौ मुखी है, ये दस मुखी है, ये ग्यारह मुखी है, यह बारह मुखी है। सुपर कलेक्टर बीट्स, सभी दाना सुपर कलेक्टर बीट्स है, जिसका लाइन बहुत बढ़िया दाना है। कलेक्ट करके मैं यह सिद्ध माला बनेगा। ये तेरह मुखी है, सभी लाइन क्लियर। ये चौदह मुखी है, ये गौरी शंकर।
इसमें ek mukhi sawar के बारे में मैं बता रहा हूँ। यह ek mukhi sawar, यह सुपर, सबसे सुपर बेस्ट क्वालिटी ek mukhi है, जिसमें एक सीड्स है। इस सवार के अंदर एक सीड्स है। ऐसा दाना ek mukhi ना के बराबर में पाया जाता है, यानी सौ परसेंट में एक परसेंट दाना पाया जाता है, क्योंकि इसके अंदर एक सीड्स है। ये सबसे सुपर बेस्ट क्वालिटी का उठा हुआ है, सबसे सुपर बेस्ट क्वालिटी इसमें सवार, जिसमें ek mukhi sawar से लेकर ek mukhi से लेकर ek mukhi sawar चौदह मुखी सुपर बेस्ट क्वालिटी का सेलेक्ट पीस का सिद्ध माला है। यह माला ek mukhi से लेकर चौदह मुखी सभी Nepali Rudraksha collect, collector side का बनाया गया है, जिसमें ek mukhi sawar भी लगाया गया है। यह ek mukhi गौरी शंकर है। दो चार छः आठ दस बारह चौदह मुखी है। Ek mukhi sawar है, तीन मुखी है, पाँच मुखी है, सात मुखी है, नौ मुखी है, ग्यारह मुखी है और तेरह मुखी है। Ek mukhi sawar है गौरी शंकर। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, हर हर महादेव।